नमस्कार दोस्तों, आ, सबका स्वागत है आज की क्लास में। और आज हम लोग ओरिएंटेशन क्लास है, तो आज हम लोग स्ट्रैटेजी पे बात करेंगे कि कैसे तैयारी करनी है हम लोग को, किस किस चीज़ का ध्यान रखना है, और फिर आपके सवाल मैं लूँगा और लास्ट में मैं अपना नंबर शेयर करूँगा, मोबाइल नंबर, जिस पे आप व्हाट्सएप से कांटेक्ट कर सकते हैं और ज़रूरत लगा तो मैं कॉल बैक करूँगा, ठीक है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है पूरी तैयारी में, सबसे इम्पॉर्टेंट जो फैक्टर है पूरी तैयारी में वो मैटर करता है आपकी कंसिस्टेंसी, कि आप कितने दिन तक मोटिवेटेड रहते हैं। आज सबको बहुत जोश होगा, सब लोग आज बहुत जोश से तैयारी में आएंगे, तीन दिन चार दिन पाँच दिन के बाद जोश उतर जाएगा। आसपास के लोग जो होंगे वो बोलेंगे बेवकूफ़ हो, जो लोग जॉब में हैं उनको कई लोग होशियार लोग समझदार लोग समझाने आएंगे कि बेवकूफ़ हो क्या, अरे जो फुल टाइम कर रहा है उसका नहीं हो रहा है, तुम्हारा कहाँ से होगा। तो उसका एक एग्जाम्पल मैं भी हूँ, कई लोग एग्जाम्पल हैं मुझसे, बहुत अच्छे अच्छे लोग सफल हुए हैं, IAS बने हैं। तो एक छोटा सा उदाहरण मेरा भी है कि मैंने जॉब के साथ, शादी के साथ इस एग्ज़ाम को निकाला। कोई बैकग्राउंड नहीं था मेरा इसका, मैं इंजीनियर हूँ, मैकेनिकल इंजीनियर था, एक फुल टाइम जॉब कर रहा था, उसके बाद मैंने निकाला। तो मैटर क्या करता है कि आप कितने कंसिस्टेंट रहते हैं अपनी तैयारी में। एक बहुत ही अच्छा एक डेटा है कि कितने परसेंट लोग लास्ट तक कंटिन्यू करते हैं, तो मात्र तीन परसेंट तक लास्ट तक कंटिन्यू करेंगे। ये एग्जाम सितंबर में होना है, सितंबर तक जो मोटिवेटेड रह गया, मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट दिन आपको मोटिवेटेड ही रहना है। हो सकता है कि पंद्रह दिन में आप दो दिन डिप्रेशन में आ जाएंगे कि नहीं होगा, वो मेरे साथ भी होता था, सबके साथ होता है। जो रैंक वन लाता है उसके साथ भी वही होता है कि पंद्रह दिन में दो दिन आप डीमोटिवेटेड फील करेंगे, ऐसा लगेगा कि सारी दुनिया बेकार है, क्यों पढ़ रहे हैं, क्या जीवन है, कहीं नहीं हुआ तो क्या होगा। वो आएगा, वो फेज को बहुत मतलब क्या कहते हैं, वो पार्ट एंड पार्सल ऑफ तैयारी है। लेकिन उस फेज को आपको कंटिन्यू नहीं कर जाना है और उसके बाद से क्विट नहीं कर देना है। आपको खुद अपने आप को मोटिवेट करना है कि किसी ना किसी का तो हुआ है। और ऐसा तो नहीं है कि सारे लोग जॉब वाले या गांव वाले या गरीब है चाहे अमीर हैं वो क्या सेलेक्ट नहीं हुए हैं। आप पहली बार कोई चंद्रयान मिशन या मंगलयान नहीं बना रहे हैं, आप ऐसा काम कर रहे हैं जो हर साल हजारों लोग करते हैं। अंतर बस यही है आप में और सफल और असफल में कि जो सफल व्यक्ति होता है वो अपने आप को कंसिस्टेंट रखता है लास्ट तक, डिसिप्लिन रहता है। डिसिप्लिन का मतलब क्या होता है, बहुत सारे वेग वर्ड होते हैं जो कि लोग बोलते हैं। कंसिस्टेंट का मतलब है कि आज से लेके जिस दिन तक पीटी होगा, अभी हम लोग पहला टारगेट पीटी का बना रहे हैं, फिर मेंस का बनाएंगे, फिर इंटरव्यू का करेंगे। तो पहला टारगेट पीटी का मान के चलते हैं, मान के चलिए दस सितंबर को पीटी होने वाला है, तो दस सितंबर तक आपको कंसिस्टेंट रहना है, आपको डेली पढ़ना है। आपको पढ़ना क्या होता है, कैसे होता है उस पर भी हम लोग डिटेल बात करेंगे। तो आपको पहला जो आज कमिटमेंट लेना है, तीन चार कमिटमेंट होता है, वो हम लोग आज लेंगे। पहला कमिटमेंट है कि आपको कंसिस्टेंट रहना है सितंबर तक। अगर आप नहीं रह सकते हैं तो आप आज ही क्विट कर जाइए, लेकिन एक बार डिसाइड करके फिर आप पंद्रह दिन बाद आप नाप तौल करेंगे कि यार बड़ा पढ़ना पड़ रहा है, इससे अच्छा तो यही जीवन है। तो ठीक है, वो जीवन अच्छा है, लेकिन एक बार एज अटेम्प्ट खत्म हो जाएगा फिर आकाश के सिवा कुछ नहीं रह जाएगा। और एक हमेशा वो जो असफलता की टीस है ना, मैं हमेशा वो लाइन सबको कहता हूँ, वो असफलता की टीस बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं पेनफुल होती है। ये लाइफ स्ट्रेसफुल क्यों होता है किसी का? क्योंकि आपका जो मन में जो ख्याल है कि मुझे ये मिलना चाहिए और आपको मिल रहा है ये, तो ये जो गैप है यहाँ और यहाँ के बीच का, वही आपके लाइफ में स्ट्रेस पैदा करता है, वही आपके लाइफ में तनाव पैदा करता है, वही आपके लाइफ को बोझिल बनाता है। तो थोड़ी सी मेहनत करनी है, और ऐसा नहीं है कि दिन रात एक कर देना है, चौबीस घंटे पढ़ते रहना है। वो वो नशा आएगा, अपने आप आएगा आपको। वो उसके लिए आपको पहला प्रॉमिस करेंगे कंसिस्टेंट रहेंगे। कंसिस्टेंट का दूसरा पार्ट क्या है कि जब तक हमारे यहाँ क्लासेस चल रही हैं, आप कोशिश करेंगे कि 24 घंटे के अंदर ही उस क्लास को देख लें, क्योंकि एक बार पेंडेंसी बढ़ना शुरू हो जाएगी ना, जैसे आज आपने क्लास मिस कर दिया, कल आपने क्लास मिस कर दिया, दो क्लास मिस हो गया, तो आपका वो आदत बन जाएगी कि छोड़ो यार अब मुश्किल है, मुश्किल है। जो लोग जॉब में हैं, ज़्यादातर मैं फोकस जॉब वालों पे ही करूँगा, क्योंकि जो जॉब में नहीं है उनको लिए, उनके लिए मेरे मैं जो बताता हूँ तरीका कि आपको सिर्फ जीवन में तीन काम करना है। पहला काम क्या करना है, जब भूख लगे तो खाना खाना है, जब नींद आए तो सो जाना है, और बाकी टाइम सिर्फ पढ़ना है। चौथा, कोई आपके लाइफ का टारगेट नहीं होना चाहिए अगले नौ महीने के लिए। जब भूख लगे खाना खा लीजिए, मत रोकिए अपने आप को भूख को, कि फिर आपका दिमाग जो है ना वो डाइवर्ट हो जाएगा कि यार खा लेते हैं, नहीं खाएंगे, क्यों जी रहे हैं, क्यों मर रहे हैं, वो सब विचार आने लगेगा, फिर जीने का फ़ायदा क्या हुआ, खा लीजिए। जब नींद आए तो सो जाइए। मैं उसके भी खिलाफ हूँ कि नींद आए तो पानी झोंक के नींद को तोड़िए, क्योंकि फिर आपके पढ़ने की इफिशियंसी खत्म हो जाएगी। पढ़ने की इफिशियंसी का मतलब क्या होता है कि आपको नींद आ रही है, आप पानी झोंक के पढ़ रहे हैं, आप टहलने चले गए दस मिनट के लिए कि नींद टूट जाएगी, आप चाय बनाने चले गए नींद टूट जाएगा, और उस प्रोसेस में क्या होगा कि आपका आधा एक घंटा वेस्ट हो गया और फिर आप फाइनली सो ही गए। क्योंकि मैंने ये फेस किया वो, उसके बाद मैंने ये सब इंप्रूवमेंट लाया अपने में, और पिछले लगभग पाँच सालों से मैं बहुत सारे बच्चों से कनेक्टेड हूँ। तो जो चीज़ मैंने बताया है, लोगों ने किया है, जो फ़ायदा हुआ है, मैं वही डिस्कशन कर रहा हूँ। तो अगर आप जॉब नहीं करते हैं तो आज के बाद आपका सिर्फ तीन काम होना चाहिए लाइफ में। जब भूख लगे तो खाना है, जब नींद आए तो सोना है, बाकी टाइम पढ़ना है। पढ़ने का टाइम फिक्स नहीं करना है, पढ़ने का मीटर नहीं लगाना है, क्योंकि आप दिहाड़ी मजदूर नहीं है। दिहाड़ी मजदूर होता है वो टाइम काउंट करता है कि मैंने इतने बजे काम स्टार्ट किया, इतने बजे काम बंद किया, तो मुझे एक घंटा का ओवर टाइम चाहिए। <clears throat> क्योंकि इस पढ़ाई से आपका ये जनरेशन के आपका नेक्स्ट जनरेशन भी आपको जानेगा, तो इतना इंपॉर्टेंट है। फिर क्यों आप इतना सोच रहे हैं, इतना महसूस कर रहे हैं कि आप नहीं कर पाएंगे? तो इसलिए पहला कमिटमेंट है कंसिस्टेंसी रखना है। कंसिस्टेंसी में क्या हुआ, अभी से सितंबर तक कंटिन्यू करना है पढ़ाई। अगर नहीं कर सकते हैं आज रात में सोच विचार कर लीजिए, आप क्विट कर दीजिए आज ही। अगर कर सकते हैं तभी आप कंटिन्यू कीजिए इसको, ठीक है। क्योंकि ये सफलता के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है वो बता रहा हूँ। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि पांच अटेम्प्ट हो गया, चार अटेम्प्ट हो गया, सक्सेसफुल क्यों नहीं हो पा रहे हैं? क्यों? क्योंकि आप कंसिस्टेंट नहीं है। आप अभी वर्ल्ड कप देखने चले जाइएगा, आप अभी शादी ब्याह अटेंड करने चले जाइएगा, आप अभी होली अटेंड करने चले जाइएगा, तो आप होली अटेंड कीजिएगा, दूसरा लड़का वहाँ होली अटेंड नहीं कर रहा है, तो खुद बताइए अगर आपको जज बनाया जाए तो आप किसके पक्ष में डिसीजन देंगे? फिर वही है जो होली नहीं अटेंड किया जिसने, क्योंकि सफलता तो सेक्रीफाइस मांगता ही है, ठीक है। तो कंसिस्टेंसी का पहला जो हो गया आपको वो करना है। दूसरा, आपको 24 घंटे के अंदर उस लेक्चर को देख लेना। तीसरा, उस लेक्चर के साथ एक असाइनमेंट इन्वॉल्व होता है। असाइनमेंट का मतलब क्या होता है कि आपको उस से रिलेटेड, आज के लेक्चर से रिलेटेड कुछ सवाल दिए जाएंगे, उस सवाल को आपको करना है। सवाल 24 घंटे के अंदर क्यों करना है उसके कारण उसका भी लॉजिक मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। उसका लॉजिक क्या हुआ कि आपने एक बात मैंने अभी आपसे कहा, जो जो अभी मैंने लंबा चौड़ा भाषण जो दिया मैंने वो कहा, अभी से क्या होगा कि ये 24 घंटे के बाद ये दिमाग से, जैसे पानी भाप बन के एवोपरेट होता है, ये दिमाग से एवोपरेट होना शुरू हो जाएगा। तो उसको अगर रोकना है आपको कि एवोपरेट नहीं हो, तो आपको क्या करना होगा, 24 घंटे के अंदर एक बार फिर से इसको रिकॉल करना होगा। तो रिकॉल करने का सबसे अच्छा तरीका है कि इस लेक्चर से रिलेटेड सवाल दिए जाएंगे, उस सवाल को जब आप बनाएंगे तो आपके दिमाग को जोड़ आएगा कि हाँ उस क्लास में मुझे ये पढ़ाया गया था, उस सवाल ये है, तो फिर आपका क्या होगा, बैक लिंकेज कनेक्ट शुरू हो जाएगा और वो आपके दिमाग में जो उड़ रहा था, एवोपरेट हो रहा था, वो बैठ जाएगा। फिर क्या होगा कि अगली क्लास में उसको असाइनमेंट को डिस्कस किया जाएगा। जब डिस्कस किया जाएगा तब क्या फर्क होगा कि जब तीसरी बार आपका रिवाइज हो जाएगा, आप अननोइंगली आपको आता है लेकिन तब भी जब टीचर डिसाइड करेंगे, कोई और बच्चा उस पर डाउट पूछेगा, तो आपका तीसरी बार रिवाइज हो जाएगा। तो ये आपका लगभग 24 से 30 घंटे के अंदर वो चीज़ आपका तीन बार रिवाइज हो गया तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा। इसीलिए उसको असाइनमेंट इंपॉर्टेंट है। जो लोग भी असाइनमेंट को कर लेंगे वो आप समझिए कि आपका हाफ काम डन हो गया। जो लोग असाइनमेंट को पेंडिंग छोड़ते जाएंगे तो समझ लीजिए आप उस दिन से रेस में पिछड़ गए, और शुरुआती जब पिछड़ जाइएगा तो फिर आप समझ लीजिए कितना मुश्किल होगा आपके लिए चेज करना, फिर चमत्कार ही आपको इस रेस में ला सकता है, ठीक। पहला आपका ये कमिटमेंट हो गया मेरे साथ। दूसरा कमिटमेंट है, कुछ लोग सवाल लिख रहे हैं, मैं सवाल सबका सवाल लूंगा, के लिए भी हम लोग विशेष बात करें, क्यों? क्योंकि मैं भी जॉब में था तो मैं उस पेन को समझता हूँ कि कैसे जॉब के साथ निकालना है। तो जो जॉब में है, बहुत सारे लोग जॉब वाले मैसेज कर रहे हैं, तो मैं बता देता हूँ जॉब वाले जो है एक काम कीजिएगा, आप सबसे पहले एक डायरी मेंटेन कीजिएगा। थोड़ा सा हाइपोथेटिकल है, डायरी मेंटेन करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, ठीक है। तो डायरी मेंटेन कीजिए। क्यों मैं डायरी मेंटेन करने कह रहा हूँ, देखिए दिन में हमारे 24 घंटे होते हैं, मैं ये ब्रेकअप हमेशा सबको समझाता हूँ, ठीक है।
एक दिन 24 घंटे का होता है। ये इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि जिसके पास पैसे कम होते हैं ना, वो काम का हिसाब किताब, पैसों का हिसाब किताब रखता है। इसका मीनिंग समझे क्या हुआ पैसों का हिसाब किताब रखने का मतलब? आपके पास, जिसके पास अफरात पैसे, अंबानी है, वो नहीं हिसाब किताब रखेगा, लेकिन जिसके पास पैसे कम है वो हिसाब किताब रखता है। उससे क्या होता है, उसको पता चलता है उसने पैसे कहाँ खर्च किए। तो जो लोग जॉब में हैं उनके पास समय कम है, तो आपको समय का हिसाब किताब रखना है। समय का हिसाब किताब आप कैसे रखेंगे? तो समय का हिसाब किताब रखने के लिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे दिन में कितने घंटे होते हैं। 24 घंटे का एक दिन होता है, ठीक है। आपका इसमें जॉब जो है वो नाइन टू फाइव जॉब हुआ 8 घंटे का, मैं 9 घंटे उसको मान के चलता हूँ। 9 घंटे का आपका, 9 आवर का आपका जॉब हो गया, ठीक है। 1 घंटा आपको लगता है आने जाने में, ठीक, ट्रैवल में, ठीक है। अब आपका सोने का समय है 7 घंटे, स्लीपिंग टाइम है 7 घंटे, और नहाना धोना खाना 1 घंटा, ठीक है। ईटिंग में ही सब मैं जोड़ देता हूँ, ईटिंग प्लस प्लस बस जो भी आपका, ठीक है। कितना हुआ ये? 9 1 10 7 17 18, 18 24 में से 18 गया, 6 घंटे बचते हैं, ठीक है। ये 18 घंटे हो गए आपका, 18 घंटे का आपका रूटीन हो गया। तो आपके ये बचे 6 घंटे, ये आपको पढ़ना है। 6 घंटे में से आपने 5 घंटे पढ़ लिया यहाँ पे, और ये जो जॉब और ट्रैवल का टाइम है 9 1 10 घंटा, इसमें से आपको 1 घंटा निकालना है, ठीक है। वो कैसे निकालना है वो भी मैं समझाऊंगा, ठीक है। तो अगर आप यहाँ 6 में से 5 घंटा पढ़ लेते हैं, वहाँ से 1 घंटा पढ़ लेते हैं, तो आपका कितने घंटे हो जाता है? 6 से 7 घंटा हो जाता है। ये सफिशियंट है, ये मैंने भी ऐसे ही पढ़ के निकाला है। क्यों मैंने ये आपको रूटीन बताया है? ये रूटीन मैंने आपको इसलिए बताया है कि जब आप उसको हिसाब किताब करके रात को सोने जाएंगे तो आप डेली हिसाब किताब करेंगे कि मैंने कितना समय बर्बाद किया है, कितना समय जॉब किया, ठीक है। जिसका ड्यूटी टाइम फिक्स नहीं है तो वो भी 8 घंटे 10 घंटे की ही जॉब होगी ना आपकी। मैंने लिख तो दिया 9 से 10 घंटे की आपका जॉब, ये लिख तो दिया आपको मैंने। <clears throat> देखिए एक्सक्यूज देने के लिए तो कुछ भी है। मैं, मैं एक और चीज़ बताता हूँ कि मैंने इतने दिनों में बहुत सारे बच्चों से मिला है और उसमें से जो असफल बच्चे होते हैं हमेशा कहते हैं सर मेरी कहानी बहुत अलग है, सर मेरी जो समस्या है सर सबसे अलग है। ये सारे असफल बच्चे कहते हैं कि मेरी कहानी सबसे अलग है, मेरा एक्सक्यूज सबसे अलग है। कुछ नहीं, अगर आपको करना है तो करना है, इसी परिस्थितियों में करना है, इसी परिस्थितियों में करते हैं लोग। फिर अभी रिसेंटली ट्वेल्थ फेल मूवी मैंने देखा है, <clears throat> जो आईपीएस बने हैं उनके पास खाने और रहने के पैसे नहीं थे, वो आटा चक्की में रहते थे। और वो बहुत पुरानी बात नहीं है, वो अभी भी सर्विस में, जिन्होंने बहुत सारे लोगों ने देखा होगा क्योंकि बहुत वो फेमस किताब भी है और वो मूवी भी बन चुकी है। उनके पास आप सोच सकते हैं जिसके पास रहने और खाने के पैसे नहीं हो, वो लाइब्रेरी में रहते थे, लाइब्रेरी में सफाई करते थे, उसके बाद पढ़ते थे, कि किताब उनके पास पढ़ने के नहीं था पैसा।
उसके बाद उन्होंने निकाला ना। तो अपना एक्सक्यूज बड़ा मत कीजिए, अपना ड्रीम बड़ा कीजिए। एक्सक्यूज बड़ा कर लीजिएगा तो आप आज से एक्सक्यूज देना शुरू कर जाएगा कि नहीं सर मेरी कहानी बहुत अलग है, मेरा मेरा मेरे साथ जो जो ये सिचुएशन है सबसे अलग है, सारे असफल बच्चे यही कहते हैं मेरे वो है। हो सकता है आपकी कहानी अलग हो गई, लेकिन आपका जो ड्रीम है वो उससे बड़ा होना चाहिए। जब ड्रीम बड़ा होता है तो आदमी का एक्सक्यूज छोटा हो जाता है और वो सब सेकेंडरी हो जाता है। प्राइमरी क्या हो जाता है, आपका ड्रीम कि आपको SDM बनना है। जब वो आपके सामने आ जाएगा ना, जब मुझे SDM बनना है, तो सब चीज़ छोटा हो जाएगा। तो वही चीज़ ध्यान रखिए, ठीक है। तो ये जो मैंने ब्रेकअप बताया है कि आप छः से सात घंटे पढ़ ले रहे हैं सब जॉब करने के बाद, और रोज़ रात को आप डायरी में इस चीज़ को मेंटेन करेंगे कि आज कुछ नहीं लिखना डायरी के, मैं कितने बजे सुबह उठा, कितने बजे शाम को सोया, क्या किया क्या नहीं किया, कितने घंटे पढ़ा, कुछ नहीं। बस मुझे लिखना है कि आज मैं सेटिस्फाइड था कि नहीं अपने दिन से। अगर आप आज सेटिस्फाइड थे तो अच्छी बात है, नहीं सेटिस्फाइड है तो कम से कम आपको गिल्ट तो होगा, बुरा तो लगेगा, मन कचोटेगा कि इतना बड़ा ड्रीम पाला है मैंने और मैं अपना दिन का यूटिलाइज नहीं कर पाया। अब जो ये छः से सात घंटे जो सब कुछ करने के बाद अगर आप नहीं पढ़ पा रहे हैं, इसमें आपने एक घंटा दे दिया चाय के दुकान पे, ठीक है, चाय के दुकान पे, ठीक है, एक घंटा दे दिया इंस्टाग्राम को, क्योंकि वो भी रील रील तो एडिक्शन है आज के डेट में, ड्रग्स से वाला एडिक्शन, इंस्टाग्राम को एक घंटा दे दिया आपने, ठीक है। एक दो घंटे चले गए मूवी देखने के लिए, ट्वेल्थ फेल, वो भी अपडेटेड होना ज़रूरी है। फिर कुछ देर के लिए चले गए कि क्या हो रहा है इस बार, क्या टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में रोहित शर्मा कैप्टन बनेंगे कि नहीं बनेंगे, तो वो आपका घट के बच जाएगा एक दो घंटे, ठीक है। एक दो घंटे आप वीडियो देखेंगे और उसमें आपका समय समाप्त हो गया, फिर आपको लगेगा कि कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। संतोष जी, मैं डायरी मैंने मैंने क्लियरली आपको बताया, डायरी में नहीं लिखना है कितने बजे सुबह उठा, कितने बजे शाम को सोया, कितने बजे क्या किया। आपको डायरी में आज का डेट डालना है कि 20 जनवरी आज का डेट है, ठीक है, 20 जनवरी 2024। सबसे पहले आपको अपना ड्रीम लिखना है कि मेरा क्या ड्रीम है, ठीक है, और मैं आज सेटिस्फाइड हूँ कि नहीं अपने दिनचर्या से, बस दो लाइन लिखना है। ये इसलिए लिखना है कि आपको हिसाब किताब रखना है अपना, नहीं तो आप हिसाब किताब नहीं रखेंगे ना तो कैसे आपका छः महीना नौ महीना ख़त्म हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। फिर आप एक जागेंगे, बोलेंगे जा अब क्या, अब क्या करें, अब तो दो महीना बचा है, अब एक महीना बचा है, अब कुछ जादू की घुट्टी कोई पिला दे, कोई चमत्कार कर दे, कुछ क्रैश कोर्स कर दे। कोई सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं है, कोई क्रैश कोर्स नहीं है, रगड़ के मेहनत करना है, ठीक है, तपना है, घिसना है, तब सफलता मिलेगी, नहीं तो कोई शॉर्टकट नहीं है ना। मैं मेरे नॉलेज में तो आज तक कोई नहीं मिला जिसने शॉर्टकट से BPSC या कोई भी एग्जाम क्वालिफाई किया हो। उतना आपको जलना ही पड़ेगा, उतना तपना ही पड़ेगा, तब जाके आप कीजिएगा।
ज्योति जी सर जो ट्यूशन में दो आवर टाइम दे रहे, ट्यूशन मतलब नहीं समझ में आया। ट्यूशन अगर ट्यूशन का आपका अगर मतलब है आ, कहीं आप पढ़ाने जा रही हैं क्या, उसको क्लियर कर दीजिए तो मैं उस पर और बात करूंगा, ठीक है। अब पढ़ना कैसे है मैं उसको बताता हूँ। यहाँ तक तो हो गया टाइम टेबल क्या होना चाहिए नहीं होना चाहिए। एक इंटरेस्टिंग बात और बता रहा हूँ मैं। आ, एक अभी मैं रिसेंटली एक बच्चे से मिला तो उसका यही कहना था कि सर मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा है, दो अटेम्प्ट दिया, पीटी नहीं हो रहा, दिन भर पढ़ता हूँ नहीं होता। मैंने पूछा ठीक है तुम्हारा रूटीन क्या है, तो उनका रूटीन क्या था, बड़ा इंटरेस्टिंग रूटीन था। वो सुबह उठते थे सात बजे, मतलब एवरेज उन्होंने जो उन्होंने कहा मैं उसी को रिपीट कर रहा हूँ। सात बजे उठ के वो अपना फ्रेश व्रेश होकर चले आते थे न्यूज़पेपर खरीदने के लिए बाज़ार में, जो कि वहाँ से पाँच दस मिनट की दूरी पर था बाज़ार। वहाँ जाते थे, न्यूज़पेपर खरीदते थे, वहीं चाय की दुकान पर चाय पीते थे और वहीं न्यूज़पेपर पढ़ते थे और डेढ़ दो घंटे बाद नौ बजे, नौ साढ़े नौ बजे घर आते थे, ठीक है। नौ साढ़े नौ बजे घर आते आते समय वो सब्जी ले आते थे खरीद के और फिर उसके बाद खाना बनाते थे अपना। वो खाना बना लिया उन्होंने ग्यारह साढ़े ग्यारह तक खाना खा लिया और उसके बाद बारह बजे से पढ़ना शुरू किया उन्होंने। सात बजे से बारह बजे तक वो अपना सिर्फ अभी तक क्या कर रहे हैं, seven to seven to twelve अभी तक आप आपको बस वार्म अप कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि आपने चाय के दुकान पर जाके पेपर पढ़ा तो कोई मतलब नहीं उस पेपर पढ़ने का। पेपर पढ़ना भी कैसे है मैं आपको डिस्कस करूंगा, ठीक है। बारह बजे के बाद तो लाइब्रेरी चले जाते हैं अपने, ठीक है। और बारह से बोलते हैं कि बारह से मैं शाम के छः बजे तक लाइब्रेरी में रहता हूँ। अब लाइब्रेरी में क्या करते हैं तो वो वीडियो देखते हैं, उन्होंने ऑनलाइन क्लास ज्वाइन किया, उसको वीडियो देखते हैं और पढ़ते हैं। तो उस छः घंटे में से वो दो तीन घंटे ही पढ़ पाते हैं, दो घंटे पढ़ते हैं मैक्सिमम, जो मुझे समझ में आया उनकी बातों से, ठीक है। छः बजे के बाद फिर आते हैं वो घर पे, उस बारह से छः के बीच में भी वो दो बार चाय पीने जाते हैं, जो उन्होंने कहा। मैं इसलिए सुना रहा हूँ कि बहुत सारे लोग हो सकता है हम में से, आप में से इसी टाइम टेबल को फॉलो करते हों। उसके बाद छः बजे वो फिर घर आते हैं, रात का खाना बनाते हैं अपना, ठीक है। छः छः से आठ लगभग खाना बनाते हैं, उसके बाद खाना खाते हैं और फिर रात में अपना पढ़ते हुए और न्यूज़ व्यूज़ देखते हुए और क्या क्या समरी उमरी करते हुए, तो उनका पूरा दिन का रूटीन मुझे लगा कि वो सिर्फ टाइम पास कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। देखिए सबसे पहली बात, जो लोग स्टूडेंट रहते हैं टिफ़िन लगा लीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है नौ महीने फ्रेश खाना खाने की, थोड़ा घटिया खाना खा लीजिए, सिलेक्शन हो जाएगा, SDM बन जाइएगा, कुक मिलेगा, जो मन है फ्रेश बनवाइएगा, ठीक है। आगे कंपाउंड में सब्जी उगाने की भी जगह होती है, फ्रेश सब्जी उगाइएगा और फ्रेश सब्जी खाइएगा, ठीक। तो सबसे पहले टिफ़िन लगाइए, ठीक है, कोई ज़रूरत नहीं है फ्रेश खाना खाने की। सेकेंड चीज़, चाय घर में बनाइए, वो उल्टा करते हैं। मैं मेरा जो मानना है कि चाय के लिए एक आप घर में सेटअप रखिए, दूध कोई ज़रूरत नहीं है फ्रेश दूध लाने की, मिल्क पाउडर रख लीजिए, मिल्क पाउडर रख लीजिए, ठीक है, और इंडक्शन वाला रख लीजिए गैस, इसमें पाँच दस मिनट में आपका चाय बन जाएगा, कोई ज़रूरत नहीं है बाजार जाने के लिए। क्योंकि एक चीज़ बताएं, इंसान गाड़ी नहीं है कि आपने गियर चेंज किया, बाहर गए, तुरंत गियर चेंज किया, घर आए, पढ़ना शुरू कर दिए। आपका फिर माइंड जो है ना वो मोमेंटम में आने में आधा घंटा लग जाएगा, तब तक फिर आपका अगला कुछ रूटीन का टाइम आ जाएगा। तो जो लोग जितना भी इन सब फालतू चीज़ों में अपना समय वेस्ट कर रहे हैं, वो उन सब चीज़ों को लाइन अप कीजिए, थोड़ा सा सिस्टमेटिक लाइए। सुबह उठिए, कहीं ज़रूरत नहीं जाने के लिए, अपने घर में ही रहिए। कितना आप रूम से अवॉइड कर सकें निकलना, उतना अवॉइड कीजिए, क्योंकि जब जब रूम से निकलिएगा ना तब तक आपका गियर चेंज हो जाएगा और फिर वो दोबारा उस पढ़ाई वाले गियर पे आने में आपका आधा घंटा चालीस मिनट लग जाएगा। तो कोई ज़रूरत नहीं है, टिफ़िन लगाइए, घर में बैठ के टिफ़िन खाइए, हो सके तो टिफ़िन खाते वक्त ही जो लेक्चर सुनना है वो सब सुनिए, वो सब भी टाइम यूज़ कीजिए अपना, ठीक है। तो हाँ, मेंस की ये जो है, हम लोग ऐसा नहीं है कि पीटी की तैयारी कर रहे हैं, मैंने एक टारगेट बताया कि पीटी तक लेके चलना है। इसमें अभी से मेंस की क्लासेस चलेंगी, मेंस के बारे में बताया जाएगा, मेंस का सब्जेक्ट भी कराया जाएगा, और जैसे जैसे पीटी नज़दीक आएगा तो हम लोग फुल फ्लेज पीटी मोड पे आएंगे, ठीक। पीटी एग्जाम का फॉर्म दो महीने पहले आता है, सितंबर में पीटी होने वाला है, तो संभवतः जुलाई में आपका फॉर्म आ जाएगा, जून जुलाई के समय फॉर्म आ जाएगा आपका। हाँ चित्रा जी, मेंस का भी इसमें प्रिपरेशन प्रिपरेशन कराया जाएगा। अब पढ़ना कैसे है वो मैं आपको बताता हूँ। अब्दुल्ला जी, बिल्कुल इसमें जीरो लेवल से शुरू किया जाएगा, ये मैं इंश्योर कर रहा हूँ, और मंडे से मैं ही क्लास लूँगा। तो मैं कोशिश करूँगा कि उस टॉपिक को जैसे मैंने पढ़ के समझा है, कोई भी टॉपिक को इंटरेस्टिंग बना के पढ़िए, जितना इंटरेस्टिंग बना के पढ़िएगा आपको उतना मजा आएगा। अशोक दुबे सर को CURRENT AFFAIRS पढ़ाने दीजिए, ठीक है। वो तो, तो जितना आप उसको इंटरेस्टिंग बना के पढ़िएगा उतना मजा आएगा। तो मैं हिस्ट्री को कोशिश करूंगा कि उतना इंटरेस्टिंग बना के पढ़ाऊं कि आपको उसमें इंटरेस्ट आने लगे। फैक्ट्स रटना, ये सब रटना, वो सेकेंड स्टेज आता है। जब आपको इंटरेस्ट आ जाए किस चीज़ में ना, तो आप खुद ही उसको आप बन जाएगा। हाँ, नोट्स मिलेगा क्लास के बाद। I have completed my B Tech in civil last year. वाह, मैं भी मैकेनिकल इंजीनियर ही हूँ। अब हम लोग कैसे पढ़ना है मैं उस पर बताता हूँ। पढ़ने का तरीका जान लीजिए कैसे पढ़ना है। कोई एक टॉपिक आपको पढ़ाया गया, ठीक है, पढ़ने पढ़ाने के बाद आप उस टॉपिक में, तब आप उस टॉपिक के मास्टर बनेंगे जब आप उस टॉपिक को किसी और को पढ़ा सकें। बड़े ध्यान से समझिएगा अंतर। एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ, जैसे कि भारत की आज़ादी अगर पढ़ रहे हैं हम लोग, ठीक है, अगर उस छोटे से टॉपिक को अगर आपने समझ लिया और समझ के अपने, अगर आप स्टूडेंट एरिया में रहते हैं तो अपने किसी दोस्त को समझा दिया, वो बताइए, उससे बहुत फ़ायदा होता है, क्योंकि मुझे बहुत फ़ायदा हुआ था उससे। नहीं रहते हैं दोस्त के साथ, घर में रहते हैं तो अपने भाई बहन को समझा दीजिए। मैं अपनी वाइफ को समझाता था वो सब टॉपिक, और उससे मुझे बहुत, जब आप किसी को समझाने जाते हैं ना तब आपको समझ में आता है क्या क्या लैकिंग है। आप खुद से पढ़ लिए और उसके बाद आपको लगेगा सब आ गया, लेकिन जब आप समझाने जाइएगा, जैसे कि मैं जब भी मिलता हूँ तो लोग कहते हैं कि मैंने आज ये पढ़ के आया। मैंने एक बार किसी से पूछा कि आप क्या पढ़ के आए, उन्होंने कहा मानसून पढ़ के आया हूँ। तो मैंने कहा ठीक है, जब मानसून पढ़ के आए तो आप बताइए मानसून मुझे समझाइए। तो जब समझाने की बारी है तो बोले कि आ ऊ ऊ करने लगे वो। उसी समझ में आता है कि जब भी आप एक टॉपिक पढ़िए, वो टॉपिक अगर किसी को समझा दीजिए कि देखो ये ये इसमें ऐसे ऐसे होता है, ये कारण है, ये ऐसा हुआ, वो ऐसा हुआ, तब वो टॉपिक आपका अपना हो जाएगा। उस दिन समझिएगा टॉपिक आपको समझ में आ गया। सिर्फ वीडियो देख लेने से आपका वो टॉपिक नहीं हुआ, सिर्फ किताब में रीडिंग दे देने से आपका वो टॉपिक नहीं हुआ। फिर वही हुआ कि मैं कोरम पूरा कर रहा हूँ। कोरम एक पॉलिटी का शब्द है कि लोकसभा विधानसभा चलने के लिए कम से कम इतने लोग होने चाहिए, उसको कोरम कहते हैं। तो पढ़ने के लिए भी कुछ लोग कोरम पूरा करते हैं, किताब खोले रहते हैं, पन्ना देखते रहते हैं और सोचते रहते हैं कुछ और, और उसके बाद बोलते हैं आज छः घंटे पढ़ लिया मैंने, सात घंटे पढ़ लिया। सबसे पहले वो घंटा बताना बंद कीजिए, जितना समय हो सके निकालिए। आप, आपका भविष्य बदलने वाला है, आपका जीवन बदलने वाला है, और सही में सफलता जिस दिन मिलेगी आपका आपका जीवन बदल जाएगा। जिस दिन रिजल्ट आएगा आपको नहीं लगे, आपको लगेगा आपका नया जन्म हुआ है। बस एक ही लाइन में कहना चाहता हूँ, एक नया जन्म हो जाएगा आपका। इतना ज़्यादा आपको इज्जत मिलनी शुरू हो जाएगी, आपको नहीं लगेगा कि मैं वही हूँ, मैं वही राहुल हूँ जो एक दिन पहले रिजल्ट आने के पहले तक फालतू था और एकाएक आज क्या से क्या हो गया। ठीक है, चलिए, तो मेरे तरफ से तो बहुत सारी बातें हो गई और अब आपकी बात करते हैं। हाँ देखिए, जो भी क्लास होगा ना उसके टीचर बता देंगे कि आपको कौन सा किताब पढ़ना है। ठीक है, मैं एक साथ समराइज, क्योंकि जो भी टीचर हैं बहुत अच्छे टीचर हैं और बहुत अच्छे अच्छे कोचिंग से वो कनेक्टेड हैं, बड़े कोचिंग में पढ़ाते हैं जहाँ पे अच्छी खासी फीस है। तो ऐसा नहीं होता, कभी-कभी क्या होता है कुछ चीज़ सस्ती मिलती है तो लोग डाउट करने लगते हैं कि ऐसा तो नहीं है कि ख़राब है। नहीं, ऐसा नहीं है, ये एक इनिशिएटिव है हमारा कि आप तक पहुंच सके, आपको फ़ायदा हो सके। नहीं, मेंस आंसर राइटिंग डेली नहीं होगा, मेंस का जो है वो वीकली आपका मेंस का, मेंस का अलग टीचर है जो कि आंसर राइटिंग की क्लास लेंगे कि कैसे करेगा। हाँ, लैपटॉप पे चलेगा विनीता जी, आ, नोट्स मिलेगा समीम जी, आ, इसमें डेली आपको क्लास के बाद नोट्स मिलेगा, क्लास का नोट्स मिलेगा, बोर्ड पे जो लिखते हैं वो भी इसका रिकॉर्ड होता है, वो उसका पीडीएफ कन्वर्ट होकर मिलता है। इससे की भी क्लास चलेगी नीतीश जी, ये कंप्लीट है, सिर्फ पीटी के लिए नहीं कराया जा रहा है, ये पूरा कंप्लीट आपको कवर किया जाएगा। वीकली क्लास का शेड्यूल और एक टेलीग्राम ग्रुप है, उन सब का लिंक ऐप के कंटेंट सेक्शन में है। ठीक है, ऐप के कंटेंट सेक्शन में वो आपको दोनों मिल जाएगा। वीकली क्लास हर वीक से पहले उस क्लास का वो आ जाएगा ऐप के कंटेंट सेक्शन में।
टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने से आपको एक फ़ायदा ये होगा कि हर चीज़ को वहाँ अपडेट किया जाएगा, वो वहाँ से आपको वो नॉलेज मिल जाएगा और सारा डिटेल्स उसमें क्लास के पहले डाल दिया जाएगा। नहीं, आईओएस सपोर्ट नहीं है उसका ऐप का। मेरे पास भी आईओएस का फ़ोन था, लेकिन मैंने स्पेशली लिया है फ़ोन इसके लिए, आपके लैपटॉप पे चल जाएगा। हाँ, पीडीएफ का प्रिंट निकाल सकते हैं। हाँ, रिकॉर्डेड क्लास रहेंगी। रिकॉर्डेड क्लास तो अगर आप लाइव नहीं सुन रहे हैं तो कोई लाइव में आपको फ़ायदा ये है कि आप इंटरेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि कुछ क्वेश्चन लिखेंगे तो मैं अगर पढ़ा रहा हूँ, जैसे कोई और टीचर पढ़ा रहे हैं तो वो कर लेंगे। क्लास का डाउट सेशन भी होता है। जैसे अभी हम लोग, मैंने अपनी एक बात कह दी, अब मैं आपके कमेंट पढ़ पढ़ के रिप्लाई कर रहा हूँ। आनंद जी, दो बैच हैं, एक हिंदी मीडियम का है, एक इंग्लिश मीडियम का है। तो हिंदी मीडियम वाले में हिंदी के टीचर पढ़ाएंगे, इंग्लिश वाले में इंग्लिश के टीचर पढ़ाएंगे। बस मैं जब पढ़ाता हूँ तो हिंदी इंग्लिश दोनों को मिला के पढ़ाता हूँ। क्यों? क्योंकि हिस्ट्री की जो क्लास है उसमें हिंदी इंग्लिश का कोई बहुत फ़र्क नहीं पड़ता है और कंटेंट भी दोनों में मिलेगा। तो बस मैं ही एक ऐसा हूँ जो कि दोनों को मिला के पढ़ाता हूँ, बाकी सभी में दोनों टीचर अलग हैं, क्योंकि मैं अलग अलग पढ़ा सकता हूँ, मेरे पास समय की कमी है, इसलिए मैं एक साथ पढ़ाता हूँ। आज सोनू जी, मैं हर सैटरडे को एक मिलने का प्रोग्राम रखता हूँ, तो अगर सैटरडे को दस लोगों से मिलता हूँ, दस लोगों से इंटरेक्ट करता हूँ, जो नहीं बताया कि टाइम टेबल शेयर किया था किसी ने वहाँ, तो उन्हीं दस में से किसी का टाइम टेबल था ये, तो मिलकर टाइम टेबल भी इंप्रूव करने की कोशिश किया मैंने। हाँ, इंग्लिश बैच तो देखिए, इंग्लिश बैच तो कम्प्लीटली इंग्लिश में ही रहेगा ना। अब थोड़ी टीचर इंग्लिश में बात करेंगे, टीचर तो हिंदी में ही बात करेंगे, टर्मिनोलॉजी इंग्लिश में होगा। मैं भी इंग्लिश मीडियम से ही हूँ, तो ऐसे नहीं है कि आ नैन्सी जी इंग्लिश मीडियम ऐसा नहीं है कि इंग्लिश मीडियम का मतलब होता है कि टीचर आएंगे तो बोलेंगे नहीं नहीं my name is this and we'll talk in English only, no Hindi is allowed. वो स्कूल वाला सिस्टम नहीं रहता है। किसी भी को कहीं भी कोई पढ़ाता है इंग्लिश में तो बातें तो हिंदी में ही करता है और टर्मिनोलॉजी सारी इंग्लिश में होती है। जैसे ज्योग्राफी की बात करें तो ज्योग्राफी में जो टर्मिनोलॉजी आएगी वो सारी इंग्लिश की रहेंगी। इकोनॉमिक की बात करें तो इकोनॉमिक्स की टर्मिनोलॉजी जो इंग्लिश की रहेंगी। जैसे वहाँ जीडीपी बोलते हैं, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट बोलते हैं, सकल हिंदी वाला जो होंगे उसमें सकल घरेलू उत्पाद होगा। दीपक जी आपका नाम ले लिया मैंने, आप दिख रहे हैं। Sir daily weekly monthly test series बता दीजिए। हाँ, डेली वीकली मंथली टेस्ट, वो आपको टेस्ट जो होंगे वो हर पीरियोडिक होते रहेंगे। जब टॉपिक कंप्लीट होगा तब टेस्ट होगा। हर वीक में टेस्ट होता है, हर मंथ मंथ में टेस्ट होता है। उसके लिए भी मैं कहना चाहता हूँ कि अभी जो पिछला बैच का हमारा रिकॉर्ड है कि आउट ऑफ हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड पहला टेस्ट तो सौ लोग देते हैं, पहला test, first test. Second test देते हैं आपको सत्तर लोग, थर्ड टेस्ट देते हैं आपको तीस लोग, और उसके बाद से फोर्थ फिफ्थ में आ जाते हैं दस से पंद्रह लोग, और यही दस से पंद्रह लोग सेलेक्ट हो जाते हैं। तो कोशिश कीजिएगा कि आप इस दस से पंद्रह में रहें। सब कुछ सितंबर तक कंप्लीट हो जाएगा आपका, उसके बाद सिर्फ प्रैक्टिस होगी। आ, मेघा जी, अगर ऑप्शनल को लेके आप थोड़ा कंफ्यूज हैं तो ऑप्शनल मैं जो सजेस्ट करूंगा कि हिस्ट्री या ज्योग्राफी लीजिए। क्यों? क्योंकि हिस्ट्री का जो सिलेबस है मेंस का, उसका 75% आपको जीएस में कवर हो जाएगा, सिर्फ वर्ल्ड हिस्ट्री कवर नहीं होगा, ठीक है। तो वर्ल्ड हिस्ट्री का आप कोई भी एक छोटा सा बुक लेके आप पढ़ लेंगे तो आपका वर्ल्ड हिस्ट्री भी कवर हो जाएगा, आसान रहेगा हिस्ट्री। वैसे ज्योग्राफी में भी वही सेम चीज़ है कि ज्योग्राफी भी है आपका, वो जीएस में आपका कवर हो जाता है। जीएस में ज्योग्राफी का भी आपका 75% कवर हो जाता है, तो इसलिए हिस्ट्री ज्योग्राफी लेने से ये एक फ़ायदा है ऑप्शनल के लिए। ऑफलाइन नहीं होगा क्योंकि ये बैच ही ऑनलाइन है, आ, क्योंकि बहुत सारे लोग बाहर रह रहे हैं, कोई इसमें से बेंगलोर रह रहा है, जैसे किसी ने मैसेज किया था, कोई पुणे रह रहा है, कोई बिहार कहीं अलग अलग हिस्से में रह रहे हैं, तो ये ऑफलाइन इसमें पॉसिबल नहीं होगा। आज साहिल जी देख, दोनों के बैच अलग रहेंगे, बिल्कुल सेपरेट रहेंगे। हिंदी मीडियम के अलग टीचर आएंगे, इंग्लिश मीडियम के अलग टीचर रहेंगे। इंग्लिश वाले जो हैं वो हिंदी का क्लास नहीं देख सकते हैं और हिंदी वाले इंग्लिश का क्लास नहीं देख सकते हैं। हाँ, करंट की क्लास चलती है, करंट के बहुत अच्छे फेम नामी टीचर हैं जो करंट की, कोई नाम लेके कह रहा था उनके लिए। मैं कर दूंगा किंजल जी, वर्ल्ड हिस्ट्री की किताब में बता दूंगा कौन सी किताब, बहुत छोटी सी एक पतली सी किताब है जो कि सफिशियंट है। एल एस डब्ल्यू ऑप्शनल क्यों लीजिएगा ज्योति जी, जब एल एस डब्ल्यू आपको जीएस में बिल्कुल हेल्प नहीं करेगा। अगर आप पुराने लोग हैं, तैयारी कर चुके हैं एक बार, तो अब अच्छी बात है। अगर नया स्टार्ट करें तो एल एस डब्ल्यू आपको जीएस में कहाँ हेल्प करेगा, कुछ भी नहीं आएगा एल एस डब्ल्यू का आपको हेल्प। लेकिन हिस्ट्री ज्योग्राफी लेंगे तो आपको मेंस में, एसए में भी हेल्प करेगा। हाँ, ऑप्शनल क्वालिफाइंग है बिहार में, जिसको नहीं पता है BPSC में ऑप्शनल क्वालिफाइंग है, ऑब्जेक्टिव नंबर, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है, हंड्रेड नंबर का चालीस नंबर लाना रहता है, ठीक है, फोर्टी आउट ऑफ हंड्रेड लाना होता है और इसके नंबर नहीं जुड़ते हैं। जिसको फोर्टी आउट ऑफ हंड्रेड आ जाएगा उसका जीएस का पेपर चेक होगा, जीएस और एसए का। हाँ, जीएस स्टैटिक्स में मैं हेल्प कर दूंगा, मेरा मैथ्स बहुत अच्छा है, एक तो इंजीनियर हूँ और मेरा मैथ्स का बैकग्राउंड रहा तो मेरा मैथ्स बहुत अच्छा है, तो मैथ्स का मैं हेल्प कर दूंगा।
और टेलीग्राम ग्रुप है, मैंने बताया कंटेंट। व्हाट्सएप ग्रुप इसलिए नहीं बनाया गया क्योंकि एक बार व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया था, अब हर तरह के लोग आते हैं, कुछ नॉनसेंस लड़के थे, कुछ लड़कियों का नंबर लेके उनको फ़ोन व्हाट्सअप करने लगे, इसलिए व्हाट्सएप ग्रुप का सिस्टम बंद कर दिया गया है। टेलीग्राम ग्रुप बनाया जाता है। टेलीग्राम ग्रुप में यह है कि आपका नंबर जो है वो डिस्क्लोज नहीं होता है, आईडी से बनता है, इसलिए टेलीग्राम ग्रुप बनाया गया है, डेडिकेटेड BPSC इसी बैच के लिए है, वो आपको कंटेंट सेक्शन में दिख जाएगा, क्योंकि उससे लोग परेशान हो रहे थे व्हाट्सएप ग्रुप से। मैं अपना नंबर, व्हाट्सएप का नंबर शेयर करूंगा, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं और उससे फ़ायदा ये होगा कि आप मुझे व्हाट्सएप करेंगे, मुझे ज़रूरत होगी, मुझे लगेगा आपका जो क्वेश्चन है वो रेलिवेंट है तो मैं आपको कॉल करके भी बात कर लूँगा। मुकेश जी, मैंने शुरू में बताया कैसे टाइम मैनेज करें। टाइम मैनेजमेंट मैंने अच्छा खासा एक डिटेल बताया, अगर आपने लेट से ज्वाइन किया है तो आप उसको देख सकते हैं। सर मैं आपसे प्रभावित हो गया हूँ सर, मेरा जॉब मजदूरी करता हूँ मगर SDM बनना चाहता हूँ। हाँ देखिए, मेरे साथ भी कुछ ऐसी ही कंडीशन थी, क्योंकि मुझे लगा कि नहीं मैं पूरी ज़िंदगी ऐसे नहीं बिता सकता हूँ, बहुत टफ है, जिसको एक एक दिन काटना भारी पड़ रहा है और पूरी ज़िंदगी बिताना, लगभग साठ साल तक तो जॉब करना ही है। तो मैंने सोचा नहीं मैं नहीं करूँगा। और वो जो कहानी मैं अक्सर सुनाता हूँ, उस वक्त मैंने एक कहानी सुना था कहीं पे, चीता और हिरन की, एक बार फिर सुना देता हूँ क्योंकि आप लोगों से पहली बार इस बैच में कनेक्ट हो रहे हैं। तो चीता और हिरन की कहानी यही है कि जब चीता जो होता है उसके दौड़ने की जो स्पीड होती है 120 किलोमीटर प्रति घंटे होती है, एवरेज स्पीड। एवरेज स्पीड मतलब उससे तेज़ भी दौड़ता होगा, धीरे भी दौड़ता होगा, लेकिन एवरेज 120 किलोमीटर प्रति घंटे, एक घंटे में 120 किलोमीटर दौड़ता है चीता। वहीं हिरन जो होता है वो एक घंटे में 40 किलोमीटर दौड़ता है, उसकी जो स्पीड होती है 40 किलोमीटर प्रति आवर होती है। लेकिन जब चीता हिरन के पीछे भागता है तो हिरन अपनी शारीरिक क्षमताओं को तोड़ते हुए चीता से तेज भागकर अपनी जान बचा लेता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि जो चीता भाग रहा होता है वो नाश्ता करने के लिए भाग रहा होता है और जो हिरन भाग रहा होता है वो अपनी जान बचाने के लिए भाग रहा होता है। तो आप क्यों भाग रहे हैं, आप क्यों इस रेस में आए हैं, वो मैटर करता है। आप नाश्ता करने के लिए आए हैं, भीड़ का हिस्सा बनिएगा, जो लोग अनसक्सेसफुल भी तो लोग होंगे उसका हिस्सा बनकर रह जाएगा। लेकिन आप जान बचाने के लिए अगर आए हैं इस रेस में, जान बचाने के लिए आप इस तैयारी में आए हैं, तो सारी जो बाउंडेशन है, सारी जो लिमिटेशन है, वो सब छोटी पड़ जाएंगी और आप सफल हो जाइएगा। मैं खुद सफल हुआ हूँ, तो इसीलिए मैं ये बिल्कुल ताल ठोक के कहता हूँ कि आपका ड्रीम बड़ा होना चाहिए, ड्रीम इतना बड़ा होना चाहिए कि सारे एक्सक्यूजेज छोटे पड़ जाएं, सारी जो परेशानियां हैं वो छोटी पड़ जाएं।